हेलो, नमस्कार सभी को। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग 16 टाइप ऑफ सेंटेंसेस को पढ़ेंगे। ओके, तो आइए देखते हैं पहला सेंटेंस। पहला सेंटेंस है हमारा simple present. Okay, simple present का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें सब्जेक्ट आती है, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी या फिर वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी या फिर वर्ब की फाइव फॉर्म, वर्ब वाइव की वर्ब की जो फिफ्थ फॉर्म होती है वो होती है एस ई I S. Okay, तो फर्स्ट फॉर्म आएगी या फिर वर्ब की फिफ्थ फॉर्म आएगी। वर्ब की जो फर्स्ट फॉर्म होती है उसमें जो फर्स्ट फॉर्म होती है होती है वो रूट फॉर्म होती है, रूट वर्ब होती है, और फिफ्थ फॉर्म में एस ई एस लगा होता है, ठीक है ना। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हम कहाँ लगाते हैं, आई वी यू दे और प्लूरल नंबर के सब्जेक्ट के साथ में। और जो फिफ्थ फॉर्म होती है उसमें उसको हम लोग कहाँ यूज करते हैं, सब्जेक्ट जब सिंगुलर होता है, ही शी इट और सिंगुलर नंबर के सब्जेक्ट के साथ में, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल्स है, आई प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेलता हूँ, वाक्य के अंत में ता है ती है ये आता है। ओके, सेकेंड जो हमारा टेंस है present progressive. Okay, present progressive को हम लोग प्रेजेंट इम्परफेक्ट या फिर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस भी बोलते हैं। इसका स्ट्रक्चर क्या बनता है दोस्तों, इसका स्ट्रक्चर बनता है सब्जेक्ट और इस एम आर और वर्ब की फोर्थ फॉर्म यानी कि I N G form. Example आपका क्या है, आई एम प्लेइंग क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेल रहा हूँ। ओके, वाक्य के अंत में आपको पहचान मिलती है, रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ। ऐसे सेंटेंसेस में पता चलता है कि कार्य जारी है। ओके, थर्ड देखेंगे simple perfect tense. Simple present perfect tense. Present perfect tense में uh, जो कार्य होता है वो पूरा हो चुका होता है। ओके, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस हैज या फिर हैव एंड देन वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है। कार्य पूरा हो चुका है, पूरा हो गया है, ठीक है, समाप्त हो चुका है, तो ये किस में आता है, प्रेजेंट के परफेक्ट टेंस में। एग्जाम्पल क्या दिया है, आई हैव प्लेड क्रिकेट, मैंने क्रिकेट खेल लिया है। देख दोस्तों, इसमें हैज और हैव दोनों आती है। हैज का यूज कहाँ पर करते हैं हम, ही शी इट और एक वचन के सब्जेक्ट के साथ में, और हैव कहाँ यूज करते हैं, आई वी यू दे और प्लूरल नंबर के सब्जेक्ट के साथ में। तो यहाँ पर आई है इसलिए हैव का प्रयोग किया गया है। आई हैव प्लेड क्रिकेट, मैंने क्रिकेट खेला है। ओके, यानी कि क्रिकेट मैंने खेला, मैंने उसको खेलने का काम जो है वो हो गया है, ठीक है। आई हैव प्लेड क्रिकेट, मैं खेल चुका हूँ, मैंने खेला है, मैंने खेला।
और दोस्तों आप जो आइडेंटिटी के पीछे मत भागना कि वाक्य के अंत में ये दिया होगा तो यही होगा, उसको सेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो हमेशा जो है इंग्लिश को हिंदी से आप जो है कनेक्ट करके मत पढ़िए, इंग्लिश को इंग्लिश से ही समझिए तो भी ज़्यादा बेहतर होगा। और आइडेंटिटी वाला जो के हिसाब से बढ़ते हैं तो वहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट होती है। ओके, प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट का continuous tense, present perfect imperfect दोनों है, तो इसमें कार्य हो चुका है और अब भी जारी है। स्ट्रक्चर क्या बनता है, सब्जेक्ट के बाद में हैज हैव, उसके बाद में बीन भी लगा होता है और फिर वर्ब की फोर्थ फॉर्म यानी कि आईएनजी फॉर्म। एग्जाम्पल देखेंगे, I have been playing cricket, आगे आपको सिंस फॉर भी दिया होगा, ओके, और टाइम दिया होगा। तो कार्य जो है वो हो भी चुका है और अब भी जारी है। जैसे कि मैं सुबह से क्रिकेट खेल रहा हूँ, I have been playing cricket since morning, ठीक है। तो ये हमारा चार जो टेंसेस हो गए सब प्रेजेंट के हैं, सिंपल प्रेजेंट, प्रेजेंट प्रोग्रेसिव और, uh, प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव, ठीक है। स्ट्रक्चर इसका क्या बनता है, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या फिर वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, और, uh, प्रोग्रेसिव का, uh, स्ट्रक्चर है subject plus is am are plus verb में आईएनजी, और सिंपल परफेक्ट का है subject plus has have and verb की थर्ड फॉर्म, और सिंपल परफेक्ट प्रोग्रेसिव का है, uh, प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव का है subject plus has have been plus verb में आईएनजी। ओके, आगे देखेंगे फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ और एट्थ, ये पास्ट के चार टेंस। ओके, सिंपल पास्ट यानी कि, आ, past indefinite इसमें आ गया, और पास्ट प्रोग्रेसिव यानी कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट इम्परफेक्ट इसको बोलेंगे, past perfect tense, और उसके बाद आता है past perfect continuous tense. तो इस तरह से हमारे आठ टेंस अभी तक हो गए। तो सिंपल पास्ट का जो स्ट्रक्चर होता है वो सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की सेकेंड फॉर्म आती है। सेंटेंस अगर नेगेटिव होता है तो फिर डिड आता है, डिड के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। सेंटेंस इंट्रोगेटिव होता है तो सब्जेक्ट से पहले डिड लगा देते हैं, फिर सब्जेक्ट और फिर उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। एग्जाम्पल देख लेंगे, आई प्लेड क्रिकेट, मैंने क्रिकेट को खेला, यानी कि जो खेलने का काम है वो खत्म हो चुका है, वो पास्ट में बीत गया। ओके, पास्ट प्रोग्रेसिव ये बताता है कि पास्ट में वो कार्य चल रहा था। आई वॉज प्लेइंग क्रिकेट, मैं खेल रहा था। क्या खेल रहा था? क्रिकेट को खेल रहा था। Okay, I was playing cricket, खेलने का कार्य चल तो रहा था लेकिन वो पास्ट में चल रहा था। पास्ट परफेक्ट में क्या स्ट्रक्चर होता है? सब्जेक्ट होगा, फिर हैड आएगी और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म में। आई हैड प्लेड क्रिकेट, मैं क्रिकेट को खेल चुका था। दोस्तों इसमें हैड आता है, हैड के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। सेंटेंस में आगे और भी इंक्लूडेड चीजें लगी होती हैं, आफ्टर या बिफोर आता है, ठीक है। तुम्हारे आने के पहले मैं ये कर लिया था, उसके पहले मैंने ये कर लिया था, उसके बाद मैंने ये किया, ऐसे होता है। तो डिटेल में आप ये इसका पास्ट जो tense है उसको आप बताएंगे तो उसको बाद में पढ़ लिया जाएगा। और अब देखते हैं पास्ट परफेक्ट का जो स्ट्रक्चर होता है वो सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद में हैड आता है, फिर बीन आता है और फिर वर्ब में आईएनजी। एग्जाम्पल क्या दिया है, I had been playing cricket, आगे सिंस या फॉर भी दिया रहता है सेंटेंस में, मैं सुबह से क्रिकेट खेल रहा था। ओके, तो सिंपल पास्ट और पास्ट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट परफेक्ट और past perfect continuous structure आपने देखा कि सिंपल पास्ट में वर्ब की सेकेंड फॉर्म के साथ में वर्ब आती है, वर्ब सेकेंड फॉर्म में आती है, और पास्ट कॉन्टिन्यूअस में वाज वर के बाद में वर्ब में आईएनजी आती है, और पास्ट परफेक्ट में आपने देखा कि हैड के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, past perfect continuous में हैड बीन के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। आगे देखते हैं नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, इसमें क्या है, इसमें है हमारा सिंपल फ्यूचर, यानी future indefinite, future continuous, future progressive चाहे आप उसको कह लीजिए, future perfect and future perfect continuous या future perfect progressive. दोस्तों इसका जो स्ट्रक्चर होता है उस पर एक नज़र डाल लेते हैं। सिंपल फ्यूचर में आएगा सब्जेक्ट, फिर उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब विल या शैल आती है, उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। आई शैल प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट को खेलूंगा। ओके, फ्यूचर प्रोग्रेसिव यानी कि फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस, फ्यूचर इम्परफेक्ट में क्या होता है, सब्जेक्ट आता है, फिर विल शैल आती है, फिर वर्ब में आईएनजी, ओके, विल शैल बी, फिर वर्ब में आईएनजी। एग्जाम्पल क्या दिया है, I shall be playing cricket. Okay, future perfect होगा तो विल हैव या फिर शैल हैव आएगी, उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म। एग्जाम्पल क्या दिया है, I will have played cricket. Okay, ट्वेल्व नंबर पर देखेंगे सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद में आता है विल हैव या फिर शैल हैव और फिर बीन लगा होगा, फिर वर्ब में आईएनजी। ओके, और इसका एग्जाम्पल है I will have been playing cricket. Okay, तो simple future, future progressive, future perfect और future perfect progressive अब तक हमारे हो चुके हैं ट्वेल्व tenses. इनका स्ट्रक्चर देख लीजिए, सब्जेक्ट फिर विल शैल फिर वर्ब की first form, subject plus will shall फिर बी फिर वर्ब की fourth form, okay, subject plus will have then verb की third form, subject plus will have plus been plus verb में आईएनजी। ओके, अब हम दे, देखते हैं लास्ट के फोर, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन नंबर के tense. देखिए दोस्तों, ये जो tense है वो पास्ट और फ्यूचर दोनों का है। ये जो फोर्टीन नंबर पर है पास्ट और फ्यूचर का प्रोग्रेसिव है। इसमें दो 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 tenses देखिए मिक्स हैं। कैसे हैं? पास्ट फ्यूचर का परफेक्ट और पास्ट फ्यूचर का परफेक्ट प्रोग्रेसिव। ठीक है, पास्ट फ्यूचर कैसे होता है? इस सेंटेंस में सब्जेक्ट आता है और सब्जेक्ट के बाद में वुड आता है। वुड का जो यूज है उसका पार्टिकुलर हमने वीडियो बना लिया है, आपने नहीं देखा हो तो उसको देख लीजिए, वुड का सारा यूज। अब यहाँ पर हम सिर्फ बात करेंगे ऐसे tense की जो पास्ट में भी होता है और फ्यूचर में भी होता है, यानी कि जो फ्यूचर होता है वो पास्ट में फ्यूचर होता है। ठीक है, कैसे होता है? जैसे कि आपने, ठीक है, आपने जो है आप कॉलेज गए और कॉलेज में आपके टीचर ने बोला कि आपका दोस्त आज क्यों नहीं आया। ठीक है, तो आपने बोला कि हाँ मैं तो गया था उसको बुलाने, उसने बोला कि वो आज नहीं आएगा। ठीक है, उसने बोला कि वो आज नहीं आएगा। अब आप जो है बता रहे हो, बता रहे हो उसकी बात को, ठीक है, बता रहे हो कि उसने कहा कि वह नहीं आएगा, वह नहीं आएगा, ये स्टेटमेंट उसका है, लेकिन ये स्टेटमेंट बोला कब गया था? पास्ट में बोला गया था। तो पास्ट में कोई बात बोली गई हो और फ्यूचर के लिए, तो फिर इस केस, ये जो केस होता है ये पास्ट फ्यूचर, ठीक है, यही वो केस है। ऐसे सेंटेंसेस आपको देखने मिलते हैं, कहाँ पर मिलते हैं? ये तब मिलते हैं जो आपका डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच होता है उसमें। चलिए देखते देख लेते हैं। He said that he would play, उसने कहा कि वो खेलेगा, उसने कहा कि वो खेलेगा। अगर सिर्फ ये होता वो खेलेगा तब तो ये प्योर फ्यूचर होता, ठीक है ना, लेकिन उसने कहा कि वो खेलेगा, जब उसने कहा तो ये तो पास्ट की बात है ना भाई। यहाँ पर देखिए सेड लगा है, सेड लगा है ना, उसने कहा कि वो खेलेगा, अब भी हिंदी में तो समझ में आ रहा है कि उसने कहा कि वो खेलेगा, तो आप क्या कर, कर देते, यहाँ लिखते he said that he will play, लेकिन फिर विल नहीं लगेगा, यहाँ पर वुड लगेगा। ठीक है, वुड इसलिए लगेगा दोस्तों क्योंकि ये पास्ट टेंस की बात है। पास्ट टेंस में हम आपने पढ़ा होगा विल का वुड हो जाता है, ठीक है ना, तो पास्ट में हम विल का वुड यूज करते हैं। चलिए फोर्टीन नंबर देखेंगे, पास्ट फ्यूचर प्रोग्रेसिव। पास्ट में भी है, पास्ट में बोला गया फ्यूचर के लिए, तो सब्जेक्ट आता है, फिर वुड आता है, फिर बी आता है, फिर वर्ब में आईएनजी। एग्जाम्पल देखिए, he said that he would be playing, उसने कहा कि वो खेल रहा होगा। वो खेल रहा होगा तो समझ में आता है ही विल बी प्लेइंग, लेकिन अब यहाँ पर एक चीज ऐड ऑन हो गई है, क्या? ही सेड, उसने कहा कि, ही सेड दैट, ये भी पास्ट टेंस की बात है, उसने कहा कि वो खेल रहा होगा। बात जो है बीती हुई बात का फ्यूचर टेंस बताया जा रहा है, इसलिए विल ना यूज करके हम यूज करेंगे वुड। ओके, और ये आपका कॉमन एरर का रूल भी है कि कोई भी टेंस पास्ट में है तो पास्ट में ही आएगा, फिर उसको हम प्रेजेंट में बाकी का हिस्सा नहीं कर सकते। ठीक है, तो he said that he would be playing. अब बात करते हैं किसकी, पंद्रह नंबर पे, फिफ्टींथ नंबर पर पास्ट फ्यूचर परफेक्ट की। फ्यूचर परफेक्ट है लेकिन ये पास्ट में बोला गया था। Okay, subject plus would have और वर्ब की third form. He said that he would have played, उसने बोला कि वो खेल चुका होगा। He said that he would have played, ठीक है, खेल चुका होगा के लिए हम लगाते हैं विल हैव वर्ब की थर्ड फॉर्म। वो खेल चुका होगा, वो जा चुका होगा, ही विल हैव गॉन, वो पढ़ चुका होगा, ही विल हैव रेड, वो आ चुका होगा, ही विल हैव कम। लेकिन यहाँ पर ही सेड ये लग गया है, यानी कि ये पास्ट की बात है। पास्ट की बात है तो फिर हम विल की जगह पर यूज करेंगे वुड का। He said that he would have played. Okay, sixteen number पर देखेंगे, आ, ये आपका है पास्ट फ्यूचर परफेक्ट प्रोग्रेसिव, यानी कि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस जिसमें आपके पास्ट में फ्यूचर है। ओके, सब्जेक्ट यूज होगा, फिर यू होगा वुड हैव बीन और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। He said that he would have been playing, उसने कहा कि वो खेल रहा होगा। ठीक है, वह खेल रहा होगा, आ, फिर यहाँ पर जो है दो घंटे से खेल रहा होगा, चार बजे से खेल रहा होगा, तो ये परफेक्ट कंटिन्यूअस तो है ये, लेकिन किसका, फ्यूचर का और पास्ट में बोला गया। तो he said that he would have been playing. Okay, I hope आपको सारे जो टेंसेस हैं वो समझ में आ चुके होंगे, समझ में आ चुके होंगे। वीडियो कैसा लगा आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, have a nice day.